नुपूर शर्मा के खिलाफ कारवाई करने की डिमांड और मुतालबा पूरे देश में हो रहा है और बड़े-बड़े प्रोटेस्ट हुए प्रदर्शन हुए तो बजाए इसके के नुपूर शर्मा जिनकी विजह से पूरे देश का माहुल बिगड गया बिगड रहा है उन उनके खिलाफ कोई कारवाई नहीं है वो आज भी आजाद घूम रही है और उनकी खिलाफ कारवाई की मांग करने वाले लोगों के घर उजाड़े जा रहे हैं उनको दबाया जा रहा है उनको उनके खिलाफ यूए प्ये और लगाया जा रहे हैं लोग कह रहे हैं कि सब्सक्राइब कर लिया गया जुबेर को गिरिफतार कर लिया गया और डीजी पी जो एक्स डीजी पी गुजरात के हैं उनको गिरिफतार कर लिया गया तो आप यह जो पहमाना है अलग-अलग एक व्यक्ति को बचाने में पूरा तंत्र लगा हुआ है और दूसरी तरफ बगहर किसी जुर्म के लोगों को जुखाय जा रहा है जी फिर्फ माफी मांगना काफी रहेगा नुपुल शुर्मा जैसे सुप्रिम कोर्ट ने जो रिमार्क्स दिये हैं और सुप्रिम कोर्ट ने नुपुल शुर्मा को पूरे देश में जो हालात भिगड़े उसके लिए जिम्मेदार ठेहरा है उसका हम उसकी हम फुष्टी करते हैं स्वागत भी करते हैं और जो उनको मश्वरा दिया गया है कि वो देश के सामने आके माफी मांगें तो यह बात भी ठीक है कि वो माफी मांगें लेकिन माफी मांगने से मसला हल नहीं होगा माफी जरूर मांगने चाहिए उनको लेकिन माफी मांगने से अन्याय नहीं होगा न्याय तब होगा जब उस अपराद की सजा मिले उनको ये बड़ा अपराद है जिनकी वज़े से देश में इतना बड़ा वबाल पैदा हो गया है नफरत पैदा हो गई है और इतने सारी लोगों की ग्रिफतारियां हुई है लोगों के घर उजड़े हैं और यह हत्याएं भी जो हुई है यह उसी उसी क्रम में सब हो रहा है तो इन सब के बावजूद नुपूर शर्मा को ग्रिफतार न किया जाना यह बहुत ही आश्यरे जनक है आखिर क्यों उन लेने किसी को इज़ाज़त नहीं होनी चाहिए और जिसने भी कानून हाथ में लिआ है उसको सजा मिलनी चाहिए लेकिन उसकी आड में जो अवराज़नीति की जा रही है नफद वहालाई जा रही यह उस अपराद को कुछ लोग कह रहा हैं मदर से की शिक्षाओं के कारण ऐसा हो रहा है कुछ कह रहे हैं कि उनका फला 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 तो यह जांच का विश्य है क्विश्षय कौन-कौन इसमें अब आप कई वीडियो ऐसे भी आ हैं कि जो जो हत्या करने वाले जो लोग हैं उन में से किसी के एक राजनितिक पार्टी से संबंद भी नजर आ रहे हैं उनके साथ फोटो नजर आ रहे हैं तो यह जांच का विशय है और जांच के इसमें इस पूरे मामले में जो व्यक्ति या जो पार्टियां या जो वर्ग भी जो भी लोग शामिल हैं उनके खिलाब जांच के बाद कारवाई जरूर होनी चाहिए और इसकी आड़ में नफरत फैलाना और किसी कम्यूनिटी विशयस के खिलाब माहूल पादा करना यह भी बहुत बड़ा जुर्म है इसको भी सरकार को और सुप्रिम कोर्ट को इसका संग्यान लेना चाहिए अब देखिए जो लोग अपने स्वार्थ के लिए जो काम कर रहा है उसकी बात करना ठीक नहीं है आप सब जानते हैं मुसलमानों का स्टेंड क्या है और अगर वो अपनी अंतरात्मा को बेच कर और आगे के लिए अपने मनसूबे बना रहे हैं और सेवा कर रहे हैं जिन्हों ने उनको पद दिया है तो यह तो उनका मामला है ऐसे लोगों को देश अच्छी निगा से नहीं देखता पिछले पांस साल में बहुत लोगों के साथ मोब लिंचिंग जैसी गटना है हुई लेकिन उन पर कभी यूए पी यह से जैसे मुकदमे नहीं लगाएं सरकार ने लेकिन अब इसमें साथ की चांश लगाती है यूए पी का मुकदमा भी तर्च कराया गया कैसे देख रहे हैं कि जब मुसल्मानों की हत्याय होती जब तो सब इस तरह का मामला नहीं आजा सामने कि यह कहते हैं हत्या चाहिए किसी की भी हो करने वाला किसी धर्म का हो किसी पार्टी का हो हम यह कहते हैं कि देश में कानून है और वह कानून सब बरावर का सुलूक हो रहा है यही तो अफसूस की बात है कि ये एक जैसा नदर नहीं आ रहा है और ऐसा मैसुस हो रहा है कहीं कएंपर पुलिस जो है वो कानोन के मताबिक काम करने के बजाए अपने राजनीतिक जो उनके संड़क्षक ہیں उन उनके इशारों पर काम कर रही है या उनके एजेंडे पर काम कर रही है तो हम पुलिस और एड्मिस्टेशन को और कानून विवस्था बनाए रखना जिनकी जिम्मेदारी है उनसे कहना चाहते हैं कि वो किसी के गुलाम न बने वो एक आजाद संस्था के तौर पर और कानून क के मताबी कारवाई करें और किसी के एजेंडे पर अमल करने वाले न है uenब बने। हम देख रहें देश में ऐसी घटनाई सामने आ रही है अनसा लग रही है कि पुलिस और प्रशाशन जो है वह आजादी से काम करने के बजाए किसी के दवाओ में काम कर रहा है या किसी के एजेंडे पर काम करना है शर मुंबई में देखा गया कि 12 Тारीक पर पेश करने लेकिन ये हैं कि महाराश्च में कैसे सरकार गिराई के निर्ख रूऊ-Nina पर गिराए गई कब से कोशिश हो रही थी यह सब देश के सामने हैं और अधालतों को भी इस मामले में अपना रोल अदा करना चाहिए कि वह निश्पक्स होकर जो है कारवाई करें तो में स्ट्रीम मीडिया जो है वह लगातार जो है बात अगर अगनीपत की की जा तो उसके स एक मास्टर स्ट्रोक है किस तरह से देख यह मीडिया किस तरह से बता रहे हैं तो जो लोग ऐसा कर रहे हैं वह सही माने में मीडिया कहलाने के लायक नहीं है यानि जो अगर वो किसी पार्टी या सरकार के नवाइंदे बने हुए हैं या और उनकी तारिफ में लगे हुए हैं तो ये मीडिया का यह नहीं है तो मीडिया तो आप लोग हैं जो TL आज़ा रहे हैं जो अजाद है खिलाफ आवाज उठाए और जनता की आवाज को लोगों तक पहुंचा यह उसका मीडिया काम है अब जो बिख चुका है और जो उसी आवाज में बात कर रहा है उने के लिए बात कर रहा है तो हम समझते हैं कि उनको कभी ने कभी शायद उनका जमीर जागेगा और वो भी कभी अपने आजादी की बात सोचेंगे बिल्कुल यह तो हमने अपने शुरू के बयान में भी कहा है कि इसमें सिर्फ बयान देने वाले पैनलिस्ट को ही कुसूरवार नहीं मानना चाहिए बलके उस चैनल में जो एंकर है और उसको भी जमेवार मानना चाहिए कि वो उस डिबेट को किस तरह से ले जाते हैं और कितना भड़काने की वो कोशिश करते हैं यही बात सुप्रिम कोट ने भी कही है कि उनके खिलाबी कारवाई होनी चाहिए लेकिन ऐसी डिबेट में जो है मौलाना और मुसलिम्स भी चले जाते हैं तो उनके उपर भी ऐस तर अब जाते हों बैराल दुनिया देख रही है और हम यह कहते हैं कि जो भी भावनाओं को बढ़काने का काम कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं उनको एसे लोगों को रूपा जाना जाना चाहिए बारबरिक कहा जाएगा वो एक इनसान किसी सब्य समाज में ऐसी चीज नहीं होनी चाहिए कोई जो है उसकी किसी भी वज़े से उसकी उसका समर्थन नहीं कर सकता जो हूँ है बिलकुल गलत हुआ है और इसलाम के भी सिक्षाओं के भी खिलाफ है वो इसलाम भी जो है इन पर नहीं होना नहीं होना चाहिए उसकी नारोग करने के आजादी होनी चाहिए और विरोध करना कोई गलत नहीं है लेकिन आप विरोध कैसे करेंगे और अगर आप वहां पर भी नफरत फैलाने वाले नारे लगाएंगे पूरे समाज में एक तरह की भावनाओं को बढ़काएंगे तो वो तो कानून के खिलाफ है उसके खिलाफ कारवाई होनी चाहिए ऐसे लोगों को रोका जाना चाहिए प्रदर्शन करने अपनी बात कहने का अधिकार सब को है लेकिन भावनाओं को बढ़काने नफरत फैलाने और समाज को विबाज़त करने की इजाज़त किसी को भी नहीं दी जा सकता। गटना जो अंजाम दी उन लोगों ने किन हालात में दी कौन-कौन लोग इसके पीछे हैं क्या कोई उनको उक्साने वाले हैं या किसी से संबंध हैं और अब तो यसे वीडियो भी आ रहे हैं कि उनके जो है एक पार्टी के एलफसंख्यक मोर्चा के लोगों के साथ फोटो इसके तार कहां तक जुड़े हैं कौन-कौन लोग इसमें शामिल हैं तो उन सबको जांच के बाद सबको सजा मिलने चाहिए गई और उसमें उन्होंने अपने खिलाब जो एफायार है उन सबको क्लब करने की अपील की थी तो उस पर सुप्रिम कोट ने रियक्ट किया और उसको रिजेक्ट किया और उनको डांट लगाई कि तुमारी वज़े से सारा यह माहौल खराब हुआ है वराल हम उसका पूरी रहेगी इनसाफ तब तक नहीं होगा जब तक नुकुल शर्मा के खिलाफ कानूनी कारवाई नहों उनकी गरिफ्तारी नहों लेकिन वह अभी तक नहीं हुआ है तो क्यों नहीं हो रहा है सर यह यह सब इस पर पूरा देश जानना चाहता है आप लोगों को इसलिए बुलाया है है कि हम सब मिलकर जाने के आखिर क्यों नहीं गरिफ्तारी हो रही है